Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. और आप जैसे जानते हैं कि हमारे पास एग्ज़ाम्स आने वाले हैं अभी कुछ ही समय में KVS के TGT and PGT exam आपके सामने है। इसके साथ साथ अलग अलग स्टेट की भी टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट और अन्य परीक्षाएँ सामने हैं, तो उसको ध्यान में रखते हुए ये वीडियो हम आपके लिए लेकर के आ रहे हैं। तो चलिए, ये हिंदी का वीडियो है और इसमें आपको ऑल टोटल सिलेबस हम कवर करेंगे with the help of quiz. Quiz के माध्यम से यहाँ पर हम कवर करेंगे आपके सामने पूरा का पूरा टास्क। तो चलिए सबसे पहले बताइए, यहाँ पे <clears throat> पहला क्वेश्चन आपके सामने है, एक सेकेंड, ओके देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, नवयुवक में कौन सा समास है? नवयुवक में कौन सा समास है? नया है जो युवक, तो बताइए नवयुवक में कौन सा समास है? नवयुवक में कौन सा समास है? ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है कर्मधारय। ओके, कर्मधारय, नवयुवक। तो देखिए पहली इसमें ये वाला जो पार्ट होता है युवक पार्ट, वो संज्ञा है और उसके बारे में जो विशेषता बतलाई जा रही है, तो संज्ञा के बारे में विशेषता बतलाई जा रही है, तो यहाँ पे ये कौन सा समास है? ये कर्मधारय समास है। आज मैं आज नहीं पढ़ूँगा, ये कौन सा वाक्य है? चलिए आपको बताना है कि मैं आज नहीं पढ़ूँगा, ये कौन सा वाक्य है? मैं आज नहीं पढ़ूँगा, यह कौन सा वाक्य है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, निषेधात्मक, विधिवाचक, आज्ञावाचक और संकेतात्मक। देखिए निषेध किया जा रहा है कि मुझे पढ़ना नहीं है, तो आंसर है इसका यह निषेधात्मक वाक्य है। मैं आज नहीं पढ़ूँगा, यह निषेधात्मक वाक्य है, निषेध हो रहा पढ़ने का। अगला, रसभरा में कौन सा तत्पुरुष समास है? रसभरा में कौन सा तत्पुरुष समास है? कर्म तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, संप्रदान और इसमें से कोई नहीं। तो मैं हेल्प आपकी कर सकता हूँ। रस से भरा, रस से भरा, तो बताइए कौन सा समास है ये? बिल्कुल सही बात है, कर्ण समास है, कर्ण तत्पुरुष है यहाँ पर, क्योंकि रस से भरा अर्थात यहाँ पर कर्ण तत्पुरुष। ठीक है, तो आपने अभी तक जो क्वेश्चन देखे एक बार फिर से मैं रिवाइज कर देता हूँ। यहाँ पे आपने देखा नवयुवक में कर्मधारय समास है, ठीक है, नवयुवक में आपके पास में कर्मधारय समास है, ये देख लिया था आपने। देन इसके बाद मैं आज नहीं पढ़ूँगा, ये कौन सा वाच्य है, ये कौन सा वाक्य है? यह निषेधात्मक है। रस भरा जो है वह कर्ण तत्पुरुष है। ओके, अब इसके बाद निम्न में से इच्छा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? इच्छा, इच्छा का लिप्सा, कामना, यातना, स्पृहा, इच्छा का पर्यायवाची। ओके, लिप्सा नहीं है, कामना नहीं है, यातना नहीं है और स्पृहा। तो समझ में आ रहा है कि जो यातना है, यातना का मतलब होता है कष्ट देना, लिप्सा का मतलब इच्छा होता है, कामना का मतलब इच्छा होता है, स्पृहा का मतलब इच्छा होता है, परंतु यातना का मतलब इच्छा नहीं होता है। चलिए, प्रत्येक समास है, प्रत्येक में कौन सा समास है बताइए? द्वंद्व है, द्विगु है, अव्ययीभाव है या कर्मधारय है?
द्वंद्व समास है, द्विगु समास है, अव्ययी भाव है या कर्मधारय है प्रत्येक में। तो प्रत्येक में कौन सा समास है? ओके, आप जानते होंगे प्रत्येक में अव्यय लगा हुआ है, क्योंकि प्रति यहाँ पे अव्यय है तो यहाँ पर ये प्रति एक, ओके, तो ये अव्ययी भाव समास है। कवि का स्त्रीलिंग क्या है भाई? सभी लोग जानते होंगे कवयित्री, मगर लिखने का तरीका जान लीजिए, कवित्री लोग बोलते हैं, मगर इसका सही तरीका है कवयित्री। ओके, जो इसका सही तरीका है वो है कवयित्री, या में छोटी की मात्रा है कवयित्री। कवित्री का एक बार लिख के आप इसको सीख लीजिए। इसका जो सही तरीका होता है लिखने का वो क्या होता है? इसका सही तरीका होता है कवयित्री। ओके, तो इसका जो तरीका होता है वो होता है कवयित्री। ओके, कई लोग इसको कवित्री बोलते हैं तो वो गलत हो जाता है, कवयित्री। तो कवित्री का जो होता है कवयित्री। चलिए ये भी हो गया। अगला सवाल, कवि का स्त्रीलिंग रूप रूप हम देखते हैं कवित्री, ये हो गया एक बार। सूर्य का स्त्रीलिंग क्या है? सूर्य का सूर्याणी, सूर्यी, सूरा, सूर्या।
सूर्याणी।
सूर्याणी, सूर्यी, सूरा, सूर्या। सूर्य का स्त्रीलिंग, सूर्य का स्त्रीलिंग आपने सुना नहीं होगा कि सूर्य का भी स्त्रीलिंग होता है, तो सूर्य का स्त्रीलिंग लिख लीजिए सूर्या।
सूर्याणी।
आपने कभी सूर्याणी नाम नहीं सुना होगा, आपने सूर्य नाम भी नहीं सुना होगा, आपने सूरा नहीं सुना होगा, बट आपने सूर्या सुना होगा। तो सूर्य का स्त्रीलिंग जो होता है सूर्या होता है। सूर्य का स्त्रीलिंग जो है सूर्या है। चलिए, पड़ से पेड़ से फल गिरा, इस वक्ति में कौन सा कारक है भाई? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये तो। ए, अलग होना मतलब कौन सा कारक होता है? अपादान कारक। अपादान मतलब किसी चीज से अलग होने के लिए अपादान। महाशय का शब्द का स्त्रीलिंग रूप बताइए कि महाशय का स्त्रीलिंग रूप क्या है। महाशय शब्द का स्त्रीलिंग रूप महाशिनी, महाशयी, महाशया। तो आप लोग विद्यालय में इस्तेमाल करते होंगे इसका स्त्रीलिंग, और इसका स्त्रीलिंग क्या है आपको बताना है। क्या है? महाशया। ओके, तो इसका सही क्या है? महाशय का स्त्रीलिंग है महाशया। चलिए, इंद्र का स्त्रीलिंग इंद्रा, इंद्राणी, इंद्राणी या इंद्राणी। देखिए दो हैं, एक में छोटी ई है और एक में बड़ी ई है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं जब आपके पास अ, <clears throat> आपके एग्जाम में KVS में या डी ट्रिपल एस बी या आपके कोई भी रीजनल एग्जाम में आएंगे, क्योंकि हिंदी तो सभी जगह आना ही है, कहीं प्रथम भाषा कहीं द्वितीय भाषा। तो बताइए इंद्र शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? इंद्रा, इंद्राणी, इंद्रानी या इंद्राणी। देखिए इंद्रा एक तो दिया है, इंद्राणी एक छोटी डी दिया हुआ है, एक इंद्राणी। वक्त दीजिए अपने आपको, बताइए क्या है इसका सही जवाब।
इंद्राणी।
चलिए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। तो इसका सही जवाब है इंद्रानी। ओके, तो मन बहुत लोगों ने जवाब दिया है यहाँ पे इंद्राणी, बट इंद्राणी नहीं होता है, इसका सही जवाब होता है इंद्रानी। ओके, इंद्रानी, याद रखिएगा, इंद्र शब्द का जो स्त्रीलिंग रूप है वो इंद्रानी है। चलिए अगला सवाल चलते हैं। इया शब्द का उच्चारण, इया, इया, इया जो बोलते हैं आप, है ना, इसका उच्चारण स्थान क्या है? दंत है, दंता, दंतालु है, तालु है या मूर्धा है? ओके, दंत, दंतालु, तालु या इया इया इया। ओके, तो तालु है या मूर्धा है? दंत, दंतालु, तालु या मूर्धा। बताइए इया शब्द का उच्चारण स्थान कहाँ से इया शब्द आप निकालते हैं मुँह से? ओके, तो इसका जो है इया इया, ये तालु है। तो तालु जैसे कि जो आप जब बोलते हैं ना, तो आपकी जो जीभ होती है इया बोलते समय आपके जो मुँह का खाली का स्थान है ऊपर की ओर इया, तो जीभ जाकर के इया में ऊपर चपक जाती होगी। देखा आपने, इया ऊपर चमक जाती है, उसको आप क्या बोलते हैं? तालु। तो इया शब्द जो है तालु स्थान है इसके बोलने का। ओके, तो इया शब्द का जो स्थान है वो क्या है? तालु है। तो बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन। सूर्य का स्त्रीलिंग आपने देख लिया सूर्या, इंद्र का है इंद्रानी, इया का है तालु।
तालु।
ओके, समुच्चय का सही संधि विच्छेद क्या है? समुच्चय का सही संधि विच्छेद समधन चय, समुधन चय, समधन उतधन आय, समधन उच्चय और समधन उच्चय। तो देखिए यहाँ पे चा वर्ड आधा आ रहा है। ओके, तो समुच्चय का सही संधि विच्छेद क्या है? समुधन चच्चय, ये क्या हो गया भाई? ये आधा चा, पूरा चा और या समधन उत धन आय, समधन उच्चय और समधन उच्चय। बताइए समुच्चय का सही संधि विच्छेद। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है समधन उत धन आय। ओके, समधन उत धन आय, समुच्चय का सही संधि विच्छेद नोट कर लीजिए आप लोग, समधन उत धन आय। ओके, तो सम और उत धन आय, ये है समुच्चय का संधि विच्छेद। चलिए, झूठ मत बोलो, इस वाक्य में मत कौन सा निपात है? ओके, बताइए कौन सा निपात यानी कि बोधक है? सीमा बोधक, अवधारण बोधक, तुलना बोधक और निषेध बोधक। झूठ मत बोलो। ओके, इसमें जो मत है वो कौन सा निपात है आपको बताना है। तो मत यहाँ पे बता रहा है क्या? निषेध कर रहा है कि झूठ मत बोलिए, तो मत यहाँ पे निषेध को शो कर रहा है। ओके, अगला सवाल देखिए, व्याकरण जानने वाले को क्या बोलते हैं? व्याकरण विशेषज्ञ, व्याकरण पंडित, व्याकरण या व्याकरण ज्ञाता। देखिए बताइए व्याकरण जानने वाले को क्या बोलते हैं? व्याकरण विशेषज्ञ, व्याकरण पंडित, व्याकरण या व्याकरण ज्ञाता। तो व्याकरण जानने वाले को हम क्या बोलते हैं? वैयाकरण बोलते हैं। व्याकरण जानने वाले को हम क्या बोलते हैं? वैयाकरण। नाम स्पेशल है यहाँ पे, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि व्याकरण जानने वाले को हम बोलते हैं वैयाकरण। ये नया शब्द आपके लिए आया होगा, आपने आज तक सुना नहीं होगा कि व्याकरण जानने वाले को व्याकरण बोलते हैं। जैसे आपने सूर्य का देखा था, सूर्य का स्त्रीलिंग क्या होता है? सूर्य। इंद्र का क्या होता है? इंद्रानी, इंद्रानी। ओके, तो ऐसे ही व्याकरण जानने वाले को आप वैयाकरण बोलते हैं।
चलिए अगला व्याकरण। व्याकरण शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा? इसमें से वो शब्द बताइए जिसकी वर्तनी, वर्तनी यानी मात्रा बिल्कुल शुद्ध है। सुसप्ति, सुषप्ति, सुषुप्ति, सुषुप्ति, बताइए कौन सा शब्द है जिसकी मात्रा शुद्ध है? सुषप्ति, सुषप्ति, सुषुप्ति या सुषुप्ति? आपने सुना होगा सुषुप्त अवस्था, सुषुप्त अवस्था आपने सुना होगा, वहां से ही बना है ये।
सुषुप्ति।
चलिए कौन सा है? ए बी सी डी, बताइए कौन सा सही आंसर है? ओके, कौन सा सही है? शुद्ध सुषुप्ति। तो देखिए यहाँ पर सब में पा में छोटी की मात्रा है, सा में सब में है, मतलब बीच वाला जो वर्ड बन रहा है उसी में ही लफड़ा होना है, तो करेक्ट आंसर है इसका शा षटकोण आता है। सुषुप्ति, सुषुप्त अवस्था होती है। तो ये तो पहले ही शुरू के दो गलत हो गए थे, क्योंकि सुसप्त तो होता नहीं, सुषुप्त होता है, और शु शु सुषुप्त, सुषुप्त, सुषुप्त सुना होगा आपने, सुषुप्त अवस्था यानी कि सोई हुई अवस्था, तो इसमें सुषुप्त बीच, ठीक है ना, यस। कपि इसमें कौन सी संधि है? वृद्धि संधि और विसर्ग संधि, व्यंजन संधि, दीर्घ संधि, है ना, बताइए कौन सी संधि है? वृद्धि, विसर्ग, व्यंजन, दीर्घ, है ना। कपि तो कपि का, कपीश का पहले संधि विच्छेद, कपि धन ईश। अब बताइए कपि धन ईश में कौन सी संधि यहाँ पर आएगी? तो यहाँ पे दीर्घ संधि है, क्योंकि बड़ी ई बन रही है, दो छोटी ई मिला करके एक बड़ी ई बन रही है, तो यहाँ पर कौन सी संधि? दीर्घ संधि। जहाँ पर दीर्घ स्वर जनरेट हो जाता है दो छोटे स्वरों से, तो वहां पर कौन सी संधि होती है? दीर्घ संधि। तो सुषुप्ति तो हो चुका है, फिर इसके बाद दीर्घ संधि भी हो चुका है। ओके, सदैव में कौन सी संधि है? सदैव है ना, सदा धन इव, सदा धन इव बराबर सदैव होता है। ओके, तो बताना है कि सदैव में कौन सी संधि है, आपके पास बताना है आपको। तो स्वर संधि, विसर्ग संधि, दीर्घ संधि और व्यंजन संधि। ओके, सदा, तो देखिए स्वर संधि में सदा धन इव, दो स्वरों का मिलन होता है, दा है ना, तो आपको अभी आपको पता चल गया सदैव, तो सद, सदा धन इव, बड़ा आ में छोटी ई का मिलन हो रहा है, तो इसलिए स्वर संधि है। देखिए जब हम सदैव लिखते हैं तो सदैव कैसे टूटता है ये जानिए, सदैव किस तरीके से टूटता है ये जानिए। सदैव जो होता है, सदैव बराबर होता है सदा धन इव, तो यहाँ पे बड़ा आ की मात्रा है और यहाँ छोटी ई की मात्रा है, इसलिए स्वर ये भी है और स्वर ये भी है, और आ और ई को मिला के बनता है ए, आ और ई को मिला के बनता है ए, मतलब कि ये सदैव बन गया है और यहाँ पर स्वर संधि होगी। ठीक है, तो ये देखा आपने यहाँ पे कौन सी संधि होगी सदैव में? स्वर संधि, बिल्कुल सही। निम्न में से कौन में विसर्ग संधि है? विसर्ग संधि जिसमें आहा, आ आहा आता है, मतलब जिसमें टूट करके आहा से बनी होती है। ओके, जैसे मनोहर होता है है ना, तो मनोहर में मनः धन हर, मनः और हर, तो यहाँ पे क्या है, मनः मन को हरने वाला मनोहर, तो यहाँ पे विसर्ग है, इसको विसर्ग बोलते हैं। जो आहा बनता है ना, इसको विसर्ग बोलते हैं। तो आप बताइए कि कहाँ इसमें कौन सी जो है विसर्ग संधि। देखिए नरेंद्र, नर इंद्र, सज्जन सतजन, सदा एव, अत एव, ये अतः, अतः धन एव, अतः धन एव, तो इसका आंसर डी होगा, अतः धन एव अतएव, क्योंकि इसको जब पहले बना नहीं था, इसमें अतः और एव था, तो अतः एव अतएव।
अतः धन एक।
चलिए ये हो गया। अब इसके बाद पर्यावरण का सही संधि विच्छेद, पर्यावरण का सही संधि विच्छेद, तो ये बचपन में पढ़ा होगा भूगोल की किताब में, परिधन आवरण, परिधन आवरण, पर्यावरण, परि, पर्यावरण में क्या होता है विच्छेद, परिधन आवरण, परि बड़ा नहीं होता, परि छोटा होता है, याद रखिएगा। जो पहले कभी ना हुआ हो उसे क्या कहते हैं, अपूर्व, अभूतपूर्व, अनुपम, अद्भुत। जो पहले कभी ना हुआ हो उसे बोलते हैं अभूतपूर्व, जो पहले कभी ना हुआ हो उसे क्या बोलते हैं हम, उसे हम बोलते हैं अभूतपूर्व। जो पहले कभी ना हुआ हो वो अभूतपूर्व कहलाता है, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन है, आचार का विलोम क्या है। आचार का विलोम व्यभिचार, अनाचार, लंपटता, दुष्टता। तो आचार का विलोम है अनाचार, ओके, आचार का विलोम है अनाचार। हर्ष का विलोम क्या है, हर्ष का विलोम होता है क्या, हर्ष का विलोम विषाद, खेद, वेदना, दुख। तो हर्ष का विलोम होता है विषाद। क्या होता है हर्ष का विलोम? विषाद, ठीक है, तो हर्ष का विलोम होता है विषाद। अगला है प्रसारण का विलोम शब्द क्या है। प्रसारण मतलब फैलाना, ओके, प्रसारण मतलब फैलाना, तो फैलाने को क्या होगा, समेटना, एक तरीके से किसी चीज पर सिकोड़ देना। तो बताइए क्या होगा इसका, क्या होगा, अकुंचन। अकुंचन मतलब एक चीज पर ला करके रोक देना, तो प्रसारण का जो विलोम होगा वो क्या होगा, अकुंचन, ठीक है ना। निम्न में से राजा का विलोम नहीं है। राजा का विलोम कौन सा नहीं है, रानी, रंक, सेना, प्रजा। ओके, तो राजा का विलोम इसमें से कौन सा नहीं है। देखिए राजा के, राजा का विलोम लिंग के भाव में रानी भी होता है, राजा का रंक भी होता है, राजा का प्रजा भी होता है, मगर राजा का सेना कभी नहीं होता। तो राजा का विलोम क्या नहीं है, सेना नहीं है। ओके, उन्मूलन का विलोम क्या है। उन्मूलन मतलब क्या करना, उन्मूलन तो आप जानते होंगे ना, उन्मूलन किसी चीज को हटाना है ना। तो उन्मूलन का विलोम क्या है, देखिए अवमूलन, विशेषण, रोपण, संश्लेषण। उन्मूलन करना, अवरोप, अवमूलन, विश्लेषण, रोपण। तो उन्मूलन का विलोम बताइए। उन्मूलन का विलोम होता है रोपण, किसी चीज को रोपना। उन्मूलन मतलब उस चीज को एरेडिकेट करना, निकाल फेंकना, उन्मूलन कर देना, जड़ समेत निकाल भगाना। और रोपण मतलब कि रोपना। तो उन्मूलन का जो विलोम होता है याद रखिएगा रोपण होता है। अगला उन्मीलन, उन्मीलन का विलोम शब्द क्या, उन्मीलन, अवमीलन, सुमेलन, अनुमीलन, नमीलन। बताइए उन्मीलन का विलोम शब्द, उन्मीलन।
उन्मीलन का विलोम शब्द है क्या? नमीलन, निमीलन। नोट कर लीजिए, उन्मीलन का विलोम शब्द होता है निमीलन, ठीक है ना। अगला शब्द है अधिकृत शब्द का विलोम बताइए। अधिकृत, अधिकृत का विलोम होता है देखिए अनधिकृत, अनाधिकृत, अनाधिकारिक या प्राधिकृत। तो देखिए यहाँ पे प्राधिकृत तो हो नहीं सकता है, अनाधिकारिक भी नहीं हो सकता है, तो इसका करेक्ट आंसर है अनधिकृत।
अनाधिकृत।
ओके, अधिकृत का होता है अनधिकृत, याद रखिएगा बहुत लोग अनाधिकृत इसका आंसर दे रहे हैं, मगर इसका आंसर होता है अनधिकृत, अनधिकृत, ठीक है, इसका आंसर होता है अनधिकृत। अगला है अनुलोम का विलोम शब्द क्या है? अनुलोम, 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 सुलोम, प्रतिलोम, अवलोम और अनुलोम, है ना। वैसे तो बोलते हैं रामदेव बाबा अनुलोम विलोम करो, है ना, तो ये वहां से नहीं आएगा अनुलोम विलोम। बताइए अनुलोम शब्द का विलोम क्या है? अनुलोम शब्द में ही विलोम आ रहा है यहाँ, तो अनुलोम शब्द का विलोम क्या है?
अनुलोम।
आ, सुलोम, प्रतिलोम, अनुलोम, अवलोम। ओके, तो देखिए इसका है करेक्ट आंसर बी प्रतिलोम। ओके, अनुलोम का विलोम शब्द है प्रतिलोम, ठीक है ना, अनुलोम का विलोम शब्द है प्रतिलोम। चलिए अगला, साधु का विलोम शब्द बताइए। साधु, साधुनी, सन्यासिनी, साध्वी, असाधु। साधु का विलोम शब्द तो आपने सुना होगा कि साधु का विलोम शब्द होता है साध, असाधु, समझ गए ना। लिंग के भाव में साध्वी वो लोग लगाते हैं, बट यहाँ साध्वी पूरा गलत लिखा है, साध्वी है तो साध्वी गलत लिखा है यहाँ पे, साधुनी तो होता ही नहीं कुछ, साध्वी आधा आधा होता तो लिंग के भाव में हो सकता था साधु का साध्वी, परंतु यहाँ पे क्या है असाधु। ओके, निम्न में से कौन सा विलोम त्रुटिपूर्ण है? इसमें से कौन सा जो विलोम है वो त्रुटिपूर्ण है? अभी तक थोड़ा देख लेते हैं। उन्मीलन का जो विलोम था वो क्या था? उन्मीलन का विलोम था निमीलन, अधिकृत का था अनधिकृत। ओके, अनुलोम का क्या था भाई साहब विलोम सब बताइए। अनुलोम का प्रतिलोम था।
प्रतिलोम
साधु का क्या बताया था मैंने? असाधु।
साधु।
ओके, यस। अब इसके बाद बताना है कि कौन सा विलोम सब त्रुटिपूर्ण है, मतलब किसमें गलती है, त्रुटिपूर्ण है मतलब किसमें गलती है। अपेक्षा, उपेक्षा, अग्रज, अनुज, उन्नत, अवगत, आदान प्रदान। उन्नत, अवगत, आदान प्रदान, इसमें कौन सा विलोम शब्द? अपेक्षा, उपेक्षा। देखिए अपेक्षा उपेक्षा सही है, अग्रज का अनुज सही है, है ना, और आदान का प्रदान सही है, परंतु उन्नत का अवगत सही नहीं है। उन्नत और अवगत जो है यहाँ पे गलत शब्द है, ठीक है, तो उन्नत अवगत नहीं है। विग्रह का विलोम शब्द बताइए। विग्रह, विग्रह मतलब अलग होना, तो विग्रह का विलोम शब्द क्या होगा? संधि, संधि मतलब जुड़ना। ओके, अनुरक्ति का विलोम शब्द बताइए। अनुरक्ति, विराम, विरक्ति, तो अनुराम, अनु, अनुरक्ति का विलोम शब्द क्या होता है? विरक्ति होता है। संकीर्ण का विलोम शब्द बताइए। संकीर्ण, विस्तार, संक्षेप, विकीर्ण, विस्तीर्ण। तो संकीर्ण मतलब कि बहुत ही सकरा, है ना, सकरा, संकीर्ण मतलब बहुत पतला, सकरे का विलोम शब्द क्या होगा? इसका होता है विस्तीर्ण, याद रखिए इसका विलोम शब्द होता है विस्तीर्ण। अभिज्ञ का विलोम शब्द बताइए, अभिज्ञ का क्या होता है विलोम शब्द? अज्ञ, तज्ञ, प्रज्ञ, चतुर। तो अभिज्ञ मतलब जिसको कुछ पता ना हो, अज्ञ मतलब जिसको जानकारी हो, अभिज्ञ का होता है अब। अथ का होता है, अथ मतलब शुरू, इति मतलब समाप्त, है ना। अथ श्री महाभारत कथा कहते हैं ना, अथ श्री महाभारत कथा मतलब हम जो महाभारत कथा शुरुआत हो रही है, और इति जब समाप्त होता है तो इति खत्म होता है तो उसको इति बोलते हैं। निम्न में से गलत विलोम शब्द युग्म कौन से हैं? तो मूक का वाचाल होता है, भूत का भविष्य होता है, पुरस्कार का तिरस्कार होता है, मगर प्रवेश का निर्गत होता है ना कि नवेश। तो प्रवेश का नवेश यहाँ पे गलत है। मूक का विलोम शब्द बताइए, मूक मतलब जो चुप बैठा हो, है ना, और जो बकबक करता है उसको क्या बोलते हैं? वाचाल। तो मूक का विलोम शब्द है वाचाल। नैसर्गिक का विलोम शब्द, नैसर्गिक मतलब जो स्वाभाविक है, है ना, जो बिल्कुल प्राकृतिक है उसको बोलते हैं अपन नैसर्गिक। तो नैसर्गिक का जो विलोम शब्द है वो क्या है? कृत्रिम। चलिए, निषिद्ध शब्द का विलोम शब्द बताइए। निषिद्ध, निषिद्ध शब्द का विलोम शब्द बताइए। निषिद्ध मतलब कि निषिद्ध, विहित, संदिग्ध, अनुपयोगी, प्रतिबंधित। निषिद्ध, ओके, निषिद्ध का विलोम शब्द याद रखना पड़ेगा आप लोग को। निषिद्ध का विलोम शब्द होता है वही। तो आचार का विलोम शब्द तो आपने देख लिया है, अनाचार। अनाचार नहीं रखिएगा, अनाचार। स्वाधीन का पराधीन, है ना। और फिर इसके बाद अर्जन का विलोम शब्द, अर्जन का क्या होता है भाई साहब? अर्जन का वयन होता है, अर्जन का व्यय, है ना, अर्जन, अर्जन का वयन, वयन मतलब खर्च करना, ठीक है ना। आवेशित का विलोम शब्द अनावेशित, क्या होता है? अनावेशित, है ना। यहाँ पे कई सारे उल्टे सुलटे शब्द दिए हैं। अगला, इसमें से अश्लील शब्द का विलोम, अश्लील का क्या होगा भाई? शलील होगा, अश्लील का शलील। अनुग्रह शब्द का विलोम, अनुग्रह, अनुग्रह, अनुग्रह का विलोम शब्द होगा विग्रह। ओके, अनुग्रह मतलब विग्रह, ठीक ना। हाँ <clears throat> चलिए, अनुग्रह का विग्रह। पाश्चात्य शब्द का विलोम, पाश्चात्य मतलब क्या होता है? बहुत पुरान, बहुत विदेशी टाइप का, है ना। पाश्चात्य मतलब विदेशी टाइप का, पाश्चात्य सभ्यता भी बोलते हैं जो विदेशी सभ्यता हो। परिष्कृत, पारदर्शी, पौरुषत्य और पुलस्त। तो पाश्चात्य का क्या है? पौरसत्य, पौरस, पौरस्त्य, पौरस्त्य है, आधा सा सत्य नहीं बोलेंगे, पौरस्त्य बोलेंगे। तो पाश्चात्य का विरोधी क्या विलोम जो शब्द जो है वो पौरस, पौरस्त्य है। निम्न में से कौन सा शब्द प्रभावी का विलोम नहीं है? प्रभावी, अप्रभावी, निष्प्रभावी, अप्रयुक्त, प्रभावशून्य। तो अप्रयुक्त यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ओके, चलिए अगला, प्रच्छन्न शब्द का विलोम शब्द प्रतिपन्न। प्रच्छन्न शब्द का विलोम क्या है? प्रतिपन्न। कथित शब्द का विलोम क्या है? कथ्य, अकथित, अकथ्य, है ना, और कथनीय। कथित का विलोम शब्द क्या होगा? तो कथित का विलोम शब्द क्या होगा? अकथ्य या अकथ, है ना। अगर स्थावर का विलोम शब्द, ये तो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, जंगम, तो जंगम है इसका। प्रतिकूल का विलोम शब्द क्या होता है? अनुकूल होता है प्रतिकूल का। अनिवार्य का विलोम शब्द क्या होता है? अनिवार्य मतलब कि जो बहुत जरूरी हो, और अनिवार्य का होगा ऐच्छिक, मतलब कोई जिसकी आपकी मर्जी। चिरंतन का विलोम शब्द क्या है? उक्त विलोम शब्द, उक्त शब्द का विलोम है अनुक्त, अनुपयुक्त। <clears throat> अमर शब्द का विलोम है, अमर का, अमर, अमर शब्द का विलोम क्या है? मृत, मरते, मरते मतलब जो मर चुका हो उसको अमर मतलब जो मरे ना, है ना। और अमर का उल्टा क्या हो? मरणशील, मरणशील को बोलते हैं मरते, मर्त मतलब जो मर जाए, मरना, जो मरने के लिए बना हो। आविर्भाव, आविर्भाव शब्द का विलोम शब्द बताइए। तो आविर्भाव शब्द का विलोम शब्द क्या था? मिटा दिया मैंने, सॉरी। उत्कर्ष शब्द का विलोम शब्द बताइए। उत्कर्ष, उत्कर्ष, आकर्ष, अनुत्कर्ष, अपकर्ष, आकर्ष। तो उत्कर्ष का होता है अपकर्ष, उत्कर्ष का होता है अपकर्ष। स्पर्श का विलोम शब्द स्पर्श, स्पर्श मतलब टच करने योग्य है ना, स्पर्श। तो देखिए इसका होगा अपस्पर्श। बहिरंग का क्या होगा? अंतरंग होगा। बहिरंग का तिमिर, तिमिर मतलब अंधेरा, और अंधेरे का उल्टा क्या होता है भाई साहब? आलोक यानी प्रकाश, ठीक है ना। गौरव का क्या होता है? लाघव, गौरव का होता है लाघव। अग्ग का क्या होता है? विज्ञ, अग्ग का विज्ञ होता है, ठीक है ना। फिर इसके बाद विराट का क्या होता है? क्षुद्र, विराट का विलोम शब्द क्षुद्र, क्षुद्र मतलब बहुत छोटा, विराट मतलब बहुत बड़ा, ठीक ना। शाहचर का विलोम शब्द क्या होता है? अलगाव, है ना। इप्सित, इप्सित का विलोम शब्द मैंने बताया था अनिप्सित, है ना। और इसका अभिप्सित भी होता है, तो अनिप्सित भी है और अभिप्सित, अभिसिप्त भी है, अभिप्सित, अभिसिप्त लिखा है ये।
अभी से
तो यहाँ पर मैं अनिप्सित पे लगाऊंगा। चलिए, तो अनिप्सित है क्योंकि यहाँ अभिसिप्त पे थोड़ी सी वर्तनी का प्रयोग गलत हो गया है, तो यहाँ पे अनिप्सित है। चलिए अगला, सृष्टि का विलोम शब्द क्या होता है? प्रलय। सृष्टि का विलोम शब्द क्या होता है?
प्रलय।
प्रलय, ठीक है। सृष्टि का विलोम शब्द प्रलय हो गया है। अगला, उद्यम का विलोम शब्द, उद्यम का होता है आलस्य। उद्यम मतलब काम करना, आलस्य मतलब आराम करना। विस्तृत का क्या होता है विलोम शब्द? संक्षिप्त। विस्तृत का विलोम शब्द संक्षिप्त। विस्तार का विलोम शब्द क्या होता है? संक्षेप। विवाद का विलोम शब्द होता है निर्विवाद। कृतज्ञ का विलोम शब्द क्या होता है? कृतज्ञ क्या होता है विलोम शब्द? कृतज्ञ का विलोम शब्द होता है, बताइए कृतज्ञ का, ओके सेकेंड, कृतज्ञ का होता है क्या? कृतघ्न, जी हाँ कृतघ्न। सहोदर का विलोम शब्द, सहोदर का अन्योर, अन्योर्दय, अन्योर्दय, ओके अन्योर्दय। चलिए, निम्न में से कौन सा विलोम शब्द गलत है? तो उत्कर्ष का अपकर्ष होता है, इष्ट का अनिष्ट, छली का निश्चल, सानुनासिक का निर नानु निर निर ना निरा निर्नुनासिक, हाँ निर्नुनासिक।
निर्नुनासिक।
तो उत्कर्ष का निकर्ष नहीं होता है, उत्कर्ष का अपकर्ष होता है, ठीक है ना। चलिए अगला, किए गए उपकार को फल ना मानने वाले को क्या बोलते हैं? कृतघ्न। तो कृतज्ञ का उल्टा होता है कृतघ्न। कृतघ्न मतलब जो बिल्कुल काम करके जो अपना भूल जाए, जो उपकार ना माने, उसको कृतघ्न बोलते हैं। युद्ध की इच्छा रखने वाले को क्या बोलते हैं? युद्ध की इच्छा रखने वाले को युयुत्सु, युद्धेच्छु, लड़ाकू, ये सभी बोलते हैं। युद्ध की इच्छा रखने वाले को युयुत्सु, लड़ाकू और युद्धेच्छु सब कुछ ही बोलते हैं युद्ध की इच्छा रखने वाला। जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ है शब्द के समूह के लिए क्या बोलते हैं उसको? कुलीन बोलते हैं, ठीक ना। जो अच्छे शब्द में उत्पन्न हुआ है उसको हम क्या बोलते हैं? कुलीन बोलते हैं, ठीक है, कुलीन।
और पायोद भी बोलते हैं ना, पायोद लिखा हुआ है इसमें, पायोद। चलिए चलिए, जो एक स्थान पर टिक कर नहीं रहता उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं यायावर। जो एक स्थान पर रुके ना रहे उसको अस्थिर नहीं बोलते हैं, उसको हम यायावर बोलते हैं, या यावर, ठीक है ना।
यावर।
जो देखने में अच्छा लगता है उसे हम क्या बोलते हैं? प्रियदर्शी। क्या बोलते हैं?
प्रियदर्शी।
प्रियदर्शी। प्रियदर्शी इंदिरा गांधी का नाम भी था, ठीक है ना। जो एक कार्य को दूसरे की किसी कार्य में दूसरों के आगे बढ़ने की इच्छा अर्थ देने वाला एक शब्द, मतलब क्या होता है? किसी कार्य में दूसरों के आगे बढ़ने की इच्छा, दूसरों से आगे बढ़ने की इच्छा का अर्थ देने वाला एक सम, एक विकल्प बताइए कौन सा है। तो इसका आंसर क्या होगा? प्रतिस्पर्धा, प्रतिस्पर्धा, ठीक है ना। चलिए, जो खाने योग्य नहीं है क्या होगा? अखाद्य, ठीक है ना। Then उसके बाद जिसमें दूर की बात सोचने की शक्ति उसको हम क्या बोलते हैं? दूरदर्शी, जो दूर की बात सोच सके, ठीक है। पूर्णतः स्वच्छ कला परिष्कार, पूर्णतः स्वच्छ कला क्या होती है? परिष्कार। जो कठिनाई से समझ में आए वो क्या होता है? दुर्गम, दुर्बोध, दुर्लभ, दुर्शुद्ध। जो कठिनाई से समझ में आए, दुर्गम, दुर्गम तो भैया जो दूर मुश्किल से जा सके। दुर्बोध मतलब कि हाँ, दुर्लभ मतलब जो कठिनाई से समझ में आए, दुर्लभ मतलब जो बहुत ही मुश्किल से मिले, ठीक ना। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? दुर्बोध, ठीक ना। मन का दुर्भाव, मन का दुर्भाव, मन का दुर्भाव दृष्टि वैषम्य तो होगा नहीं, भेदभाव भी नहीं होगा, मनोमैलिन्य, मनोमालिन्य, मनोमालिन्य, ठीक है ना।
दुर्भाव।
अगला, मन का दुर्भाव मनोमालिन्य, जो समान ना हो, विकट गुरु असम लघु असम, जो समान ना हो, जिसका कोई आश्रय ना हो, निराश्रय। गुण दोष की विवेचना करने वाला, जो गुण दोष की विवेचना करे उसको क्या बोलते हैं?
समालोचक।
समालोचक, ठीक है ना। चलिए, उत्कर्ष का ये भी हो गया। मधुर का विलोम क्या होता है भाई? मधुर का होता है कटु, ठीक है ना। यस, निम्न में से अशुद्ध अशुद्ध युग्म नहीं है, सब शुद्ध नहीं है। आयात निर्यात भी सही है, पाप पुण्य भी सही है, नूतन सनातन भी सही है, बुद्ध मुक्त गलत है। ओके, तो नूतन सनातन भी गलत है और बुद्ध मुक्त भी यहाँ पे गलत लग रहा मुझे। चलिए आगे देखते हैं। निंदा का Vilom Shabd स्तुति, निंदा का विलोम श्री गणेश का विलोम शब्द होता है इति श्री, इति श्री होता है श्री गणेश का विलोम शब्द। निंदा का स्तुति और श्री गणेश का इति श्री।
तीसरी।
गौरव का लाघव होता है, अनभिज्ञ का अभिज्ञ, अनभिज्ञ का अभिज्ञ, ठीक है ना। निर्भीक का विलोम शब्द नहीं है, निर्भीक का साहसिक, कातर, कायर। ओ भाई विलोम शब्द बोल रहा है। निर्भीक मतलब क्या होता है? निर्भीक का खुद का मतलब होता है साहसी होता है, तो साहसी तो पर्यायवाची हो गया, सही बात है। तो निर्भीक का विलोम शब्द नहीं है बोल रहा है, तो निर्भीक का, निर्भीक मतलब खुद साहसी हो गया, बिल्कुल सही बात है।
रुग्ण का विलोम शब्द, रुग्ण, रुग्ण मतलब क्या होता है? रोगी, स्थूल, स्वस्थ, बीमार, तो इसका होगा क्या? स्वस्थ। ओके, यस, रुग्ण का स्वस्थ होगा। विपद का विलोम शब्द क्या होगा? संपद। विपद का विलोम शब्द संपद। वादी का क्या होता है? प्रतिवादी। ओके, उद्धत का विपरार्थक शब्द उद्धत, उद्धत का होता है विनीत। प्रवृत्ति का क्या होता है विलोम शब्द? प्रवृत्ति का होता है निवृत्ति, प्रवृत्ति का निवृत्ति। चपल का होता है गंभीर। कर्कश का विलोम शब्द क्या होता है? मधुर। ओके, फिर कृतघ्न का क्या होता है? कृतघ्न। ठीक है, चलिए महात्मा का क्या होता है? दुरात्मा। महात्मा का स्थावर का जंगम पढ़ा चुके हैं। तिमिर का आलोक, प्राचीन का वर्तमान, अर्वाचीन, ठीक है ना। महात्मा का क्या बता चुके हैं अपन? दुष्ट, ठीक है ना। फिर स्थावर का जंगम, तिमिर का आलोक बता चुके हैं। ह्रास का विहास, हास का विहास। चलिए, आर्द्र का विलोम शब्द क्या होता है? शुष्क होता है। आर्द्र का विलोम शब्द शुष्क होता है, है ना। आसक्त का विरक्त, आसक्त का विलोम शब्द विरक्त होता है। स्वप्न का क्या होता है? जागरण। स्वप्न का होता है जागरण।
जागरण।
आवाहन का विलोम शब्द देखिए, आवाहन का बताइए। और उपजाऊ का विलोम शब्द क्या होता है? ऊसर। उपजाऊ का होता है ऊसर या ऊसर होता है, ठीक ना, है ना। कुटिल, कुटिल का विलोम शब्द होता है रिजु। रिजु मतलब सीधा। गमन का क्या होता है? आगमन। सभी लोग जानते हो गमन का आगमन। आवरण का क्या होता है? अनावरण। आवरण का अनावरण। अभिज्ञ का अनभिज्ञ, अभिज्ञ का अनभिज्ञ। और अपव्यय का क्या होता है? मितव्यय। ओके, प्रत्यक्ष का क्या होता है? प्रत्यक्ष का होता है परोक्ष। स्वार्थ का क्या होता है? परमार्थ। स्वार्थ का विलोम शब्द क्या होता है? परमार्थ। ठीक है, ठीक है। धुति का क्या होता है? अंधकार। धुति, धुति का क्या होता है? अंधकार।
अंधकार।
ओके,
महान का।
महान का क्या होता है? क्षुद्र। महान का क्या होता है? क्षुद्र। उद्यम का क्या होता है? आलस्य, ठीक है ना। दिवस का विलोम है विभवारी, अरविंद, प्रवाहिणी, विचरण, है ना।
दिवस।
तो दिवस का होता है विभावरी, दिवस का होता है विभावरी, ठीक है।
निर्मल। विभाव। निर्मल।
निर्मल का तो मलिन हो जाएगा। हम्म, पाश्चात्य मतलब पुराना, ठीक है। पाश्चात्य का क्या होता है? पौवार्त्य। पाश्चात्य का है पौवार्त्य, ठीक ना। पाश्चात्य का है पौवार्त्य।
पुरुष।
ओके, पुरुष का विलोम शब्द, पुरुष, पुरुष का विलोम शब्द है कोमल। पुरुष का विलोम शब्द है कोमल। यहाँ पुरुष का मतलब स्त्री से मत लीजिएगा, पुरुष मतलब मजबूत और कोमल मतलब कोमल, मुलायम, ऐसा टाइप से। आकाश का विलोम शब्द क्या है? आकाश का होता है पाताल। आकाश का विलोम शब्द होता है पाताल। अतिवृष्टि का विलोम शब्द क्या है? अनावृष्टि। आकाश का भी बता ही दिया मैंने, पाताल, अतिवृष्टि का अनावृष्टि भी हो चुका है, ठीक है ना।
पुरुष का बता दिया मैंने कोमल, आकाश का पाताल, अतिवृष्टि का अनावृष्टि।
पुरुष का कोमल आकाश का पाताल। समूढ़ समूढ़ शब्द का विलोम।
गुण का विलोम जानते हैं दोष, गुण का क्या होता है?
दोष।
दोष। हर्ष का विलोम होता है विषाद, हर्ष का विलोम होता है विषाद। मुख का विलोम होता है गौण, उद्धत का विलोम होता है सौम्य, उद्धत का विलोम होता है सौम्य।
सौम्य।
स्थावर का जंगम कितनी बार आ चुका है। गमन का आगमन, गमन का आगमन, ठीक है ना। गरिमा का विलोम याद रखिए लघिमा, गरिमा का विलोम लघिमा। और विस्तार का क्या होता है? संक्षेप, विस्तार का होता है संक्षेप, ठीक है ना।
संचय
उद्धत का क्या बताया था मैंने? सौम्य, ठीक है ना। विस्तार का संक्षेप।
विस्तार संचय
अधम, अधम का क्या होता है विलोम शब्द? अच्छा, अधम का विलोम उत्तम, सॉरी अधम का उत्तम। अनाथ का क्या होता है? सनाथ, अनाथ का होता है सनाथ। अतिवृष्टि का अनावृष्टि, अल्पज्ञ का सर्वज्ञ, अथ का इति, ठीक है ना। उर्वर का क्या होता है? ऊसर, उर्वर का होता है ऊसर। ओके, भूषण का विलोम शब्द क्या होता है? दूषण, भूषण का विलोम शब्द दूषण। ओके, मृदुल का विलोम शब्द क्या होता है? कठोर, मृदुल का विलोम शब्द होता है कठोर। कलुष का विलोम शब्द क्या होता है? निष्कलुष, कलुष का विलोम शब्द होता है निष्कलुष, ठीक। चलिए, स्वी स्वकीय का विलोम शब्द होता है स्वीकृत, स्वकीय का विलोम शब्द होता है स्वीकृत।
स्वीकृत।
अल्पसंख्यक का विलोम शब्द होता है बहुसंख्यक। सूक्ष्म का विलोम शब्द होता है स्थूल। अधु अधुना अधुनातन, अधुनातन का विलोम शब्द होता है पुरातन।
अधुनातम।
ओके, बहिरंग का विलोम शब्द होता है अंतरंग, बहिरंग बहिरंग का विलोम शब्द होता है अंतरंग। अनागत का विलोम शब्द होता है आगत।
अनागत। मुँह।
ओके, मानव का विलोम शब्द होता है दानव। प्रस्थान का विलोम शब्द होता है आगमन। शुक्ल का विलोम शब्द होता है कृष्ण। उद्दांत का विलोम शब्द होता है अनुदात। तिमिर का विलोम शब्द होता है आलोक। ओके, यथार्थ का विलोम शब्द होता है कल्पित। सापेक्ष का रिजु का विलोम शब्द होता है क्या होता है? रिजु का विलोम शब्द वक्र, रिजु का विलोम शब्द होता है वक्र। परिश्रम, धनवान का विलोम शब्द होता है अकिंचन, धनवान का विलोम शब्द होता है अकिंचन।
किंचन।
विपत्ति का विलोम शब्द होता है संपत्ति। स्वदेशी का विलोम शब्द होता है परदेशी, ठीक है ना। संश्लिष्ट का विलोम शब्द होता है विश्लिष्ट, संश्लिष्ट का विलोम शब्द होता है विश्लिष्ट, संश्लिष्ट का विश्लिष्ट होता है।
चलिए, विशाल काय का विलोम शब्द होता है लघु काय।
लघु का है।
सर्द का विलोम शब्द होता है गर्म।
गर्म गर्म गर्म।
पालक का विलोम शब्द होता है संहारक।
संहार।
पालक का विलोम शब्द होता है संहारक। अनिवार्य का विलोम शब्द होता है ऐच्छिक, पहले ही बता चुके हैं। पोषक का उपयोग, उपयुक्त विपरार्थक होगा शोषक।
पोष
पोषक का क्या होगा?
शोष।
शोषक। दीर्घायु का विलोम शब्द होगा अल्पायु। व्यष्टि का विलोम शब्द होता है समष्टि। उपमेय अनुपमेय, उपमेय का अनुपमेय, सुलभ का दुर्लभ।
अनुपमेय।
तृष्णा का होता है वितृष्णा। निषिद्ध का सर्वथा उपयोग विप्राप्त विपरीत शब्द। निषिद्ध का विहित, निषिद्ध का विहित। भूगोल का विलोम शब्द होता है खगोल। सहयोगी का विलोम शब्द होता है प्रतियोगी। अधिकृत का विलोम शब्द अनाधिकृत। स्वतंत्रता का परतंत्रता।
हर्ष का बता चुके हैं।
मितव्यय का अपव्यय। अब देखिए यहाँ मितव्यय का अपव्यय, अल्पव्यय, बहुव्यय, तो अपव्यय होगा। परिसीमन का असीमन। इस तरीके से ये आज की हमारी जो क्विज थी विलोम शब्द की, यहीं पर मित्रों हम समाप्त करते हैं। आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।